क्या आप लोग जानते हो Upstox के दो मोड है दोस्तों, यानी कि डबल ऐप की तरह ये काम करता है। एक तरफ आपको इन्वेस्टमेंट का फीचर्स मिल जाते हैं और एक तरफ आपको ट्रेडिंग के फीचर्स मिल जाते हैं। इन दोनों मोड को आप यूज़ कर सकते हो Upstox के अंदर और ज़बरदस्त तरीके से अगर आप इन्वेस्टमेंट हो वाले हो तो आप सिर्फ इन्वेस्ट वाले ऑप्शन में ही जाके डिटेल रिसर्च कर सकते हो किसी भी कंपनी की और आपको रिकमेंडेशन भी मिल जाती है। दूसरा, जो लोग ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए ये ट्रेडिंग का इंटरफेस है जिसमें कुछ स्पेशल ऑर्डर्स मिल जाते हैं, स्ट्रेटजीज मिल जाती हैं, जिससे कि वो अपनी ट्रेडिंग को और भी ज़्यादा बेहतर कर पाए। तो आइए आज हम जानते हैं इन दोनों मोड के बारे में, जिसमें कि Upstox Pro और Upstox एडवांस मोड है यहाँ पे, जिसमें कि आपको दोनों जानकारियाँ मिल जाएगी। तो आज डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं गाइस, Upstox को आप ओपन करते हो तो नॉर्मल इस प्रकार का मोड ओपन होता होगा जिसमें आपको शेयर्स मिल जाते हैं। ये है दोस्तों ट्रेडिंग का मोड, जिसमें कि यहाँ पे हम क्लिक करें तो देखिए सबसे पहले आपको Upstox इस तरफ इन्वेस्टर है, इस तरफ Upstox Pro फॉर Trader's है, है ना। आप समझ पा रहे हो। एक तो यहाँ पे है Upstox For Investors, एक है Upstox फॉर प्रो ट्रेडर्स, है ना। तो इसमें ये दोनों फीचर्स इसीलिए हैं ताकि जो लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं उनको Upstox के इस वाले आइकन पे क्लिक करना है और उनका इन्वेस्टिंग का जो फीचर्स हैं वो सारे आएंगे, ट्रेडिंग के फीचर्स नहीं आएंगे। जो लोग ट्रेडिंग करते हैं वो लोग ट्रेडिंग वाले फीचर्स पे जा सकते हैं और उनमें जो भी फीचर्स आएंगे वो ट्रेडिंग के ही आएंगे। कौन सा बढ़िया रहेगा जो इन्वेस्टमेंट वाले हैं और ट्रेडिंग वाले हैं, तो देखिएगा इस दोनों के अंदर सिमिलरिटीज़ नहीं है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे फ़र्क है आपस में, एक दूसरे में अलग अलग फीचर्स मिलते हैं। तो सबसे पहले हम ट्रेडिंग वाले बात कर लेते हैं। तो Upstox ऐप ओपन करने के बाद सिंपल आपको ट्रेडिंग वाला फीचर ही मिलेगा, जिसमें कि आपको कुछ स्टॉक्स की वॉच लिस्ट मिल जाएगी। अब गाइस देखिए, हम जैसे किसी शेयर को बाय और सेल करना है, खरीदना बेचना है, तो हमारे ट्रेडिंग से रिलेटेड हमें क्या क्या है इसमें चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखिए ओपन करते हैं तो इस लेवल पे आप समरी मिल जाएगी, उस दिन स्टॉक्स में क्या हुआ है, उस दिन कितनी बाइंग सेलिंग क्वांटिटी चल रही है, ओपन लो, ये जो हमें चाहिए ये सब हमें किस लिए चाहिए होते हैं, ये हमें चाहिए होते हैं ट्रेडिंग के लिए। और भी बहुत कुछ यहाँ पे देखिए, थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड भी मिल जाता है, कंपनी की डिटेल, कितने प्रोमोटर्स हैं, कंपनी काम क्या करती है, वो सब कुछ भी आपको मिल जाता है, ठीक है। डिविडेंड वगैरह भी ये हमें बता देता है। सबसे बढ़िया चीज़ है वो है Upstox के अंदर का इस चार्ट का, क्योंकि इन्होंने चार्ट इतने अच्छे दे रखे हैं जो कि ट्रेडिंग व्यू से कनेक्ट करने होगा आपको, या फिर ट्रेडिंग व्यू के चार्ट यूज़ करते हो तो आपको काफ़ी ईजी हो जाएगा एनालिसिस करने के लिए। अभी देखते हो ये है चार्टिंग सॉफ्टवेयर जो कि हमारा चार्ट आईक्यू का है, ठीक है। चार्ट आईक्यू का चार्टिंग सॉफ्टवेयर है और हम बात करेंगे हमारे ट्रेडिंग व्यू के लिए। तो ट्रेडिंग व्यू के आइकन पे आप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके आइकन पे क्लिक करते हो आपके सामने ट्रेडिंग व्यू का ओपन हो चुका है, जिसमें ये सारे टूल्स आपको मिल जाते हैं। इन टूल्स का आप यूज़ कर सकते हो गाइज, और इन सारे टूल्स में आप जो भी रिसर्च करना चाहते हो, कौन सा पैटर्न है, ट्रेंड लाइन बनाना, रेंज बनाना, सपोर्ट रेजिस्टेंस ड्रॉ करना, तो वो सब कुछ आपको यहाँ पे टूल्स मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको देखिए बाय और सेल के लिए यहीं पे एक बटन मिल जाते हैं जिन पे आप क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे बाइंग ऑर्डर प्लेस करना है। चलिए ये हमारा बाइंग के लिए आ चुका है। दूसरी चीज़ है limit order, stop loss limit order और स्टॉप लॉस मार्केट ऑर्डर हमें यहाँ पे मिल जाता है। और इंट्राडे करते हैं तो इंट्राडे में क्या ऑर्डर्स मिलते हैं, सेम है। और यहाँ पे एक कवर ऑर्डर एक्स्ट्रा मिल जाता है जिसमें कि हम अपना जो स्टॉप लॉस है वो स्टॉप लॉस उसी ऑर्डर के साथ लगा सकते हैं, ठीक है। मार्केट ऑफ है तो अभी के लिए आप ए एम ओ ऑर्डर भी लगा सकते हो। इसको आफ्टर मार्केट ऑर्डर बोला जाता है, जिसमें कि हम जो भी प्राइस है वो सिलेक्ट करते हैं, उस दिन अगर मार्केट उसी प्राइस के आसपास ओपन होता है तो हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, आपको एक स्पेशल ऑर्डर मिलता है जो कि है जीटीटी ऑर्डर, जिसकी वैल्यू आपको तीन सौ पैंसठ दिनों तक वैलिड रहता है। लॉन्ग टर्म के लिए आपको कोई भी स्टॉक्स खरीदने हैं तो एक ही के अंदर आप क्या कर सकते हो, बाइंग ऑर्डर भी लगा सकते हो, टारगेट भी लगा सकते हो और स्टॉप लॉस भी लगा सकते हो। यानी कि सिंगल ऑर्डर में आपका तीनों काम हो चुका है। तो अगर ऑर्डर आपको एक साल तक कहीं भी ऊपर नीचे टारगेट पे गया, टारगेट हिट हो जाएगा, स्टॉप लॉस पे गया, स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। और बाइंग के लिए अगर आपकी बाइंग प्राइस ऊपर नीचे है तो जैसे ही बाइंग के पास जाएगा आपका बाइंग के लिए भी हिट हो जाएगा, ठीक है, ओके। तो ये सारे फीचर्स हमें जो मिल रहे हैं वो हैं Upstox ट्रेडिंग वाले इंटरफेस के अंदर। उसी के साथ हम ऑप्शंस में अगर ट्रेड करना चाहते हैं तो हमारे सामने ऑप्शन चेन आ चुकी है, जिसमें कि कॉल्स वाले सिलेक्ट करते हैं तो कॉल ऑप्शन आ जाते हैं, पुट पे सिलेक्ट करते हैं तो हमें यहाँ पे पुट के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। इसी के साथ हम यहाँ पे अगर एक्सपायरी को आपस में एक्सचेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक्सपायरी भी हम चेंज कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी स्ट्रेटजीज़ बनानी है तो स्ट्रेटजीज़ में आपको बिल्ड स्ट्रेटजीज पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप जो स्ट्रेटजी है वो क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको जैसे मैं इसको बाय करना चाहता हूँ, इसको भी बाय करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे देखिए एक साथ मैं अपना जो बास्केट ऑर्डर है उसको भी क्रिएट कर सकता हूँ। अगर मैं ऑप्शन सेलिंग करना चाहता हूँ तो मैं किसी भी ऑप्शन को सेल करके या फिर हेज बना के अपना जो मार्जिन है उसको बचा सकता हूँ। जहाँ पे एक डेढ़ लाख रुपए चाहिए होते हैं वहाँ पे अपना काम तीस से चालीस हज़ार में भी ऑप्शन सेलिंग का हम कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स भी आपको Upstox प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट आता है गाइस यहाँ पे देखिए न्यूज़ का इंटरफेस, ठीक है। न्यूज़ पे हम क्लिक करते हैं तो क्या हमारे सामने यहाँ पे जो भी हीरो मोटर को जिस भी शेयर का है उसी शेयर के आपको न्यूज़ मिल जाएगी। तो आपको न्यूज़ के लिए कहीं भटकना भी नहीं पड़ता है कि यार इस शेयर में क्या होने वाला है, इसमें क्या न्यूज़ आ गई हो, ठीक है। फंडामेंटल्स भी इसी ऐप में मिल जाते हैं, जैसे कि इसका प्राइस अर्निंग रेशियो है सत्रह के आसपास है। उसी के बाद रिटर्न ऑन इक्विटी आपको मिल जाता है। और Fundamental में ये देखिए फाइनेंशियल रेवेन्यू, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ठीक है, यहाँ पे जो भी ज़रूरत है आपको वो सारी डिटेल्स भी मिल जाती हैं। तो फिर ऐसा क्या अलग है इन्वेस्टमेंट वाले इंटरफेस के अंदर, वो भी हम देखेंगे। आपको अलर्ट लगाना है तो भी आप लगा सकते हो। जीटीटी ऑर्डर तो मैंने आपको बता ही दिया है।
ठीक है। इसी के साथ आप यहाँ पे अपनी अलग अलग वॉच लिस्ट क्रिएट कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं इस वाले ऑप्शन में आपको ऑर्डर्स मिल जाते हैं, जो कि अभी मार्केट ऑफ है, वरना आप देख सकते हो मार्केट ऑफ होने में कुछ होगा नहीं। जैसे मार्केट चलती होती है तो हम जो भी बाइंग या सेलिंग कर रहे हैं वो सारे ऑर्डर इस लेवल पे आ जाते हैं। पोर्टफोलियो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक शेयर खरीद रखा है, ये अभी मेरा नया अकाउंट है तो रतन इंडिया का आ रहा है, इसकी होल्डिंग अभी बची हुई है। डिस्कवर के ऑप्शन पे चलते हैं तो डिस्कवर के ऑप्शन पे आपको फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि फ्यूचर में स्मार्ट लिस्ट, आज के दिन किसमें ट्रेड किया गया ज़्यादा, किसमें मोस्ट एक्टिव वॉल्यूम थी। करेंसी मार्केट इस तरफ आ जाता है, अगर आप करेंसी में ट्रेड करना चाहते हो तो डिस्कवर वाले ऑप्शन पे जाके फिर आप यहाँ पे करेंसी के अंदर भी ट्रेड कर सकते हो। कमोडिटी मार्केट भी आ जाता है, जिसमें कि आप सिल्वर है, गोल्ड है, इसके अंदर ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। उसी के साथ अगर आप देखो तो यहाँ पे और भी आपको स्ट्रेटजी बनी बुनाई मिल जाती है, जैसे कि ये स्ट्रेटजी है जिसमें कि हमें मैक्स प्रॉफिट है वो पाँच हज़ार चार हज़ार के आसपास हो सकता है और जो लॉस है वो हमें पच्चीस सौ हो सकता है। इसको बुल कॉल स्प्रेड बोलते हैं। इस पर हम क्लिक करते हैं तो कितना फंड चाहिए होगा, हमें फंड चाहिए होगा बाईस हज़ार रुपये। तो बाईस हज़ार रुपये लगा के हमें इतना प्रॉफिट और इतना लॉस हो सकता है। और ये इसका पे ऑफ ग्राफ है कि मार्केट कब कितना ऊपर या नीचे जाता है तो हमारा प्रॉफिटेबिलिटी रेशियो क्या रहने वाला है, ठीक है। फोर्टी फोर परसेंट की प्रोबेबिलिटी है, जिसमें कि चौवालीस परसेंट हमारे चांस है हम प्रॉफिट बना लेंगे, ठीक है। इसी के साथ आपको यहाँ पे देखिए मार्केट का ओवरव्यू मिल जाता है, चार्ट वगैरह सब तो मैंने आपको बता ही दिया है। अब हम बात करने वाले हैं गाइस कि नेक्स्ट इंटरफेस है इसका इन्वेस्टर वाला। एक और चीज़ बताता हूँ, स्टॉक्स और आईपीओ में अप्लाई करने के लिए भी यहाँ पे देखिए फ्यूचर एंड ऑप्शन के आसपास आपको स्टॉक्स एंड आईपीओ का सिस्टम भी मिल जाएगा। उसी जगह पे आप आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो। थोड़ा सा नीचे देखते हो आप तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड का ऑप्शन मिल जाता है, उसी का साथ स्मॉल केस का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं गाइज अकाउंट के ऑप्शन में चले हम। ओके, अब हमें क्या करना है, ये जो आइकन है इस पर क्लिक करना है, जिससे कि हमारा जो नया इंटरफेस है वो ओपन होगा, Upstox एडवांस प्रो मोड, है ना। अब इसमें देखिए हमें क्या क्या स्पेशल चीज़ें मिलती हैं। तो अप ट्रेंड में थर्टी स्टॉक्स हैं, वो हमें Upstox बताएगा top thirty stocks. Investment checklist बताएगा, जिसमें कि हमें ये शेयर सही है लॉन्ग टर्म के लिए या नहीं है वो पता चल जाएगा। एक्सपर्ट की रेटिंग हमें मिल जाती है कि यार इतने परसेंट एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं इसको खरीद सकते हो आप, इतने परसेंट एक्सपर्ट बोल रहे हैं आप इसको अभी बेच सकते हो, जो भी आपका प्लान है। स्मार्ट लिस्ट आपको मिल जाती है, जिसमें कि इनके द्वारा स्पेशल सेक्टर्स को बनाया गया है कि इन सेक्टर्स में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अगर आप बिगिनर है तो आपके लिए भी स्टॉक्स ये बता देंगे कि इन स्टॉक्स को आप यहाँ पे अभी खरीद सकते हो। ओके, तो ये हमारा नया मोड ओपन हो चुका है Upstox का। चलिए सबसे पहले होम वाले सेक्शन पे चलते हैं। इसमें सबसे पहले आपको बताया जाएगा आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू क्या है, कितना आपने स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट कर रखा है, सब कुछ। फिर थोड़ा स्क्रॉल करोगे तो आप उन्हीं के न्यूज़ देख सकते हो कि कितने न्यूज़ हैं, कितना क्या है, ठीक है। और मैं जनरली अभी है वो ये नया अकाउंट है, ठीक है, तो इसके अंदर अभी जो कुछ इन्वेस्टमेंट करना है वो भी प्लान करेंगे। ओके, और आपको नीचे मिल जाती है ये लिस्ट इक्यावन स्टॉक्स की, जो कि आप यहाँ पे और भी किसी को ऐड करना चाहते हो तो कर सकते हो। किसी भी स्टॉक्स पे आप क्लिक करते हो तो देखिए जैसे हम डाबर पे क्लिक करते हैं, ओके। डाबर पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे इसके क्या फीचर से बता देगा कौन सा स्टॉक है ये, तो एफएमसीजी प्रोडक्ट का, यानी कि फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स, यानी जो लोग एवरीडे प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं, ऐसा प्रोडक्ट जो हम डेली खाना पीना साबुन नहाना धोना सब कुछ, तो ऐसे प्रोडक्ट्स एफएमसीजी सेक्टर में आते हैं और ये थोड़े कम रिस्की होते हैं। उसी के बाद इनमें क्या न्यूज़ है तो देखिए Dabur considering acquisitions to expand across India, यानी कि वो इधर उधर आगे बढ़ना चाहते हैं साउथ ईस्ट की तरफ। और इसी के साथ देखिए डाबर के जो शेयर्स हैं उनमें चार परसेंट की जो क्वार्टर रिजल्ट है उनमें फॉल हुआ है, यानी कि जो पिछले साल की पिछले क्वार्टर जो रिजल्ट था उस क्वार्टर रिजल्ट से चार परसेंट डाउन है, है ना। उसी के साथ एनालिस्ट क्या बोल रहे हैं, यानी कि जो एक्सपर्ट्स हैं वो क्या बता रहे हैं, तो एक्सपर्ट्स बता रहे हैं सेवेंटी सेवन परसेंट आप इसको बाय कर सकते हो, ठीक है। और सात दिनों में ये थर्टी नाइन एक्सपर्ट्स होते हैं जो हर सात दिन में आपको बताते हैं। तीन परसेंट एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि बेच दो, बीस परसेंट बोल रहे हैं कि ठीक है यार होल्ड करो लॉन्ग टर्म के लिए ऐसा ही, ठीक है, ओके। अब बात कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट चेक लिस्ट की। गाइज इन्वेस्टमेंट चेक लिस्ट का ऑप्शन काफ़ी अट्रैक्टिव, काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। अगर ये आपको बता रहा है कि इक्विटी पे कितना रिटर्न दिया है तो इतना अच्छा ये परफॉर्म नहीं कर पा रहा है, क्या ये डिविडेंड देता है तो नहीं देता है। सेफ्टी फैक्टर क्या है तो ओके रिस्क कम है इसमें तो आपके लिए सेफ हो सकता है। ग्रोथ फैक्टर कैसा है तो भैया ग्रोथ हो सकती है इसमें, ठीक है। डेप्ट वर्सेस इक्विटी का जो रेशियो होता है कि ज़्यादा कंपनी पे कर्जा तो नहीं है, तो वो भी सही है इसका। प्रॉफिट कमाती है नहीं कमाती कंपनी, तो भैया प्रॉफिट भी कमाती है, ओके। तो ये सब कुछ तो सही है। अब कंपनी क्या करना चाहती है वो आप यहाँ पे डिटेल से जान सकते हो। कंपनी किन किन चीज़ों को बनाती है, जैसे बादाम ऑयल है, ओडोपिप है, ओडमोस है, ठीक है, ओडोनिल है, तो ऐसे कुछ स्पेशल प्रोडक्ट्स हैं जो कि कंपनी यहाँ पे बनाती हैं। उसी के बाद कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन देख सकते हो, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस देख सकते हो, इवेंट कौन कौन से हैं, जैसे कि स्टॉक्स में कब डिविडेंड दिया है, कब आप क्या कुछ देने वाला है, स्प्लिट कब होगा, वो सब कुछ न्यूज़ भी ये बता देता है। फिर बात कर लेते हैं कंपटीटर्स की, यानी कि जो कंपटीटर्स हैं कौन कौन से स्टॉक्स के, ठीक है। कंपटीटर देखिए हिंदुस्तान यूनिलीवर है, गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट है, कोलपाल जो कोलगेट है वो है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये जो इन्वेस्टमेंट के लिए है ना वो काफ़ी सही रिसर्च ये मिल जाती है, लेकिन कुछ और इम्प्रूवमेंट करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे क्या है कि जो हमारा चार्ट है, ठीक है, जिसमें हम टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, वो वाला चार्ट यहाँ पे मिसिंग है। तो अब उस चार्ट के बिना तो कुछ हो नहीं सकता है ना, क्योंकि हम जब तक रिसर्च पूरी नहीं हो जाती है तो इसमें यूँ है कि इन्वेस्टमेंट के लिए सही है वैसे, पर रिसर्च टेक्निकल भी हमें करनी चाहिए। किसी भी स्टॉक्स में सही बाइंग कहाँ पे होगी वो हमें टेक्निकल से ही पता चलता है कि एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है या फिर स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन है। तो ये चीज़ थोड़ी मिसिंग है, बाकी सब कुछ सही है। और गाइस वीडियो को लाइक तो कर ही दीजिए। वीडियो को लाइक करने के बाद आप अगर अपना DMAT Account ओपन करना चाहते हैं तो इसमें DMAT Account भी ओपन कर सकते हैं। लिंक आपको कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिस्कवर्स वाले फीचर्स में। इस तरफ आप देखते हो तो आपको डिस्कवर्स का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें टॉप सर्च स्टॉक बताए जाते हैं कि अभी कौन से स्टॉक ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो ये सारे स्टॉक्स ट्रेंडिंग में हैं अभी, ठीक है। इनमें आप जो भी चाहो इन्वेस्टमेंट का प्लान बना सकते हो। अब ट्रेंड के अंदर कौन कौन से स्टॉक्स हैं तो ये आपको बता देता है, ठीक है। ये स्मॉल टाइम फ्रेम नहीं, लंबी टाइम फ्रेम में बताता है आपको। दूसरा है गाइस, जो लोग टुडे गेनर्स कौन से हैं, ईटीएफ वगैरह भी ये बता देता है। थीम है इनकी अलग अलग, जैसे कोई बंदा एग्रीकल्चर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो एग्रीकल्चर के ऊपर क्लिक करेगा यहाँ पे, तो उनको एग्रीकल्चर से रिलेटेड टॉप स्टॉक्स बताए जाएंगे। उसी के बाद किसी को डिजिटल इंडिया में या फिर ऑटोमोबाइल में इन्वेस्टमेंट करना है तो तो ऑटोमोबाइल के अंदर भी वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Banking sector, health care, e commerce, IT, ये सारी थीम है, ठीक है। उसी के बाद अगर इक्विटी डेप्ट रेशियो देखना है, स्मॉल कैप आपको मिल जाते हैं। और ये कुछ स्पेशल फीचर्स हैं। न्यूज़ पे क्लिक करते हो गाइस तो जो स्पेशल न्यूज़ होती हैं स्टॉक से रिलेटेड वो आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। लर्निंग के ऑप्शन पे देखते हैं, देखें तो लर्निंग के ऑप्शन में आपको कुछ एपिसोड मिल जाते हैं जो कि आपको स्टॉक मार्केट में beginners हैं तो आपको सीखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। उसी के साथ इन्होंने कुछ बना रखा है, एक स्पेशल चीज़ है जिसमें कि जो नए हैं उनके लिए भी, beginners के लिए, और यहाँ पे थीम वगैरह है। ओके, हाँ ओके, ये है बेस्ट फॉर beginners. जो लोग नए हैं उनके लिए कौन से स्टॉक सही रहेंगे तो वो आपको यहाँ पे देखिए अलग अलग स्टॉक्स मिल जाते हैं जो कि आपके लिए सही रहेंगे नहीं रहेंगे। इन्होंने ये बता रखा है कि आप इनमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो जो कि कम रिस्की हैं, अच्छा आपको रिटर्न दे सकते हैं। बाइंग के लिए आप बाय पे क्लिक, तो यहाँ पे एस बी आई का शेयर है देखिए, जिसमें कि आप अलग अलग रेट डिसाइड कर सकते हो, एक हज़ार, दो हज़ार, पचास हज़ार, लाख, आप जितना भी चाहते हो। क्वांटिटी देख सकते हो कितनी क्वांटिटी आपको यहाँ पे बाय करनी है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है और उतना आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा। मार्केट ऑर्डर, लिमिट ऑर्डर दोनों मिलते हैं, इसके अलावा कोई ऑर्डर आपको नहीं मिलता है इन्वेस्टिंग का। तो जो नए हैं उनके लिए थोड़ा बहुत सही है, लेकिन मेरे को ट्रेडिंग वाला जो इंटरफेस था वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था क्योंकि उसमें अलग अलग जीटीटी ऑर्डर सारे फीचर्स मिल जाते हैं। इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से इन्वेस्टमेंट वाला वैसे ठीक है, पर कुछ फीचर्स मिसिंग है जिसको कि वो इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। लेकिन आप ट्रेडिंग वाला भी यूज़ करोगे तो आपके लिए बेहतर है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, क्योंकि उसमें भी आपको बहुत कुछ फीचर्स और मैटर मिल रहा है, है ना, तो वो आपके लिए सही रहेगा। कभी-कभी आप देखना चाहते हो तो डिटेल रिसर्च करने के लिए अपना जो इन्वेस्टर इंटरफेस है उस मोड को एक्टिवेट आप कर सकते हो, ठीक है।
और गाइस दूसरी बात कर लेते हैं हम कि अगर आपके पास DMAT Account नहीं है तो ओपन कर सकते हो, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। Free of cost account opening है और कुछ रेफरल अर्निंग भी आपको देते हैं, तो आपका एक इनकम का सोर्स भी बन सकता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।